नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र Mishra Sanskrit Prabodh इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम लोग shishupal vadh को पढ़ रहे हैं। पहले हम लोगों ने साठ श्लोक पढ़ लिए हैं। पिछले श्लोकों में शिशुपाल के पूर्व जन्म की कथा का वर्णन है। इसमें रावण की महिमा का वर्णन नारद जी श्री कृष्ण जी से कर रहे हैं। चलिए, छंद वंशस्थ है। निशांत नारी परिधान धूनन स्फुटागसाप्यूरिषु लोलचक्षुषः प्रियेण तस्यानपराध बाधिताः प्रकंपनेनानुचकंपिरे सुराः। कह रहे हैं कि यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि रावण का प्रिय करने वाले पवन के द्वारा देवताओं के ऊपर उपकार किया गया। हुआ क्या इसमें? रावण ने देवताओं को बांध करके रख लिया था और पवन घुस गया रावण के अंतःपुर में। पवन माने वायु, और उसने रावण के अंतःपुर की स्त्रियों के परिधान को थोड़ा सा चंचल कर दिया, इधर से उधर हिला दिया। तो यद्यपि बहुत बड़ा अपराध किया पवन ने, अंतःपुर में घुस करके स्त्रियों पर आक्रमण कर दिया, भाई साहब बहुत बड़ा अपराध हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन रावण ने जब वो पवन के द्वारा हटाए गए वस्त्र, जब वस्त्र हटा दिए गए तो फिर ऊरुओं को रावण ने जंघाओं को स्त्रियों की देखा, तो अत्यंत तृष्णा से युक्त प्यासा रावण उन सुंदर जांघों को देख करके पवन के ऊपर प्रसन्न हो गया कि तुमने मुझे इन जंघाओं को दिखा दिया। इसलिए उस पवन पर प्रसन्न होकर के रावण ने सभी देवताओं को बंधन से मुक्त कर दिया। एक की चतुराई से सभी देवता जो हैं माने अनुगृहित हो गए। सब पर एक की चतुराई से बहुत लोग जिंदा रहते हैं। यही बात इसमें जो है बता रहे हैं कि निशांत, निशांत अर्थात अंतःपुर की जो नारियां रावण की, उनके परिधान यानी कि वस्त्रों को धूनन यानी चंचल कर दिया, इधर उधर घुमा दिया, तो उसके कारण अस्फुट माने स्पष्ट है, अगस, अगह, अगह कहते हैं पाप को, तो अस्फुट है अपराध जिसका, ऐसे वायु के द्वारा ऊरुषु, ऊरुषु का मतलब है जांघों में, लोल चक्षुषः चंचल चक्षु वाला जो रावण, बात समझ में कि नहीं, जांघों में लोल चक्षुषा यानी कि चंचल आंखों वाला जो रावण। अच्छा, प्रियेण, ये प्रियेण किसका है? ये वायु का बोधक है, माने कि प्रिय कौन हुआ? वायु। किसका प्रिय हुआ? उस रावण का। लोल चक्षुष रावण का, तस्य माने रावणस्य, प्रियेण माने प्रिय, वायु के द्वारा, अनपराध बाधिताः माने बिना अपराध के अनपराध के जो बाधित माने बांधे गए थे, सुराह माने देवता, अनुचकंपिरे यानी कि अनुकंपा उन पर की गई, कृपा की गई, किसके द्वारा? प्रकंपनेन यानी वायु के द्वारा। प्रकंपनेन तृतीयांत है माने वायु के द्वारा, प्रियेण कौन है? वायु। और स्फुटागसा कौन है? स्फुट है अगह मतलब अपराध जिसका ऐसा कौन है? वायु।
वायु है।
और ऊरुस लोल चक्षुषा, जांघों में लोल मतलब चंचल चक्षु हैं जिसके जांघों में तृष्णा से युक्त, प्यास से युक्त है चक्षु जिसके, ऐसा कौन हुआ? रावण हुआ।
हम्म हम्म।
तस्य माने रावण हुआ। उस रावण के प्रिय कौन हुआ? रावण का प्रिय कौन हुआ? वायु। अनपराध बाधित हो गए सुर, बिना अपराध के बांधे गए सुर, वो प्रकंपन माने वायु के द्वारा अनुचकंपित यानी कि अनुकंपा उन पर की गई।
गई।
तो यही चीज यहाँ पर लिखी है, एक बार देख लीजिए कि निशांत नारी परिधान धूनन माने अंतःपुर में रहने वाली नायिकाओं के वस्त्र को चंचल करने से अस्फुटागसा यानी स्पष्ट अपराधी होने पर भी, अपि माने भी ऊरुसुलोल चक्षुषा उसके जंघा स्थल को देखने में चपल नेत्रों वाले उस रावण के प्रियेण तस्य प्रियेण माने रावणस्य, तस्य शब्द का अर्थ है रावणस्य, प्रियेण माने प्रिय, प्रेम पात्र पवन के द्वारा अनपराध बाधिता है यानी बिना बिना अपराध के पीड़ित जो देव थे वो अनुगृहीत हुए, अनुचकंपिरे अनुगृहीत हुए अर्थात बंधन से मुक्त कराए गए, उनको बंधन से मुक्त करा दिया गया। बात समझ में आ गई कि नहीं?
हाँ जी महोदय।
चलिए अब बता रहे हैं कि रावण ने अग्नि की पराजय की, रावण ने अग्नि को पराजित किया, तो किस प्रकार से पराजित किया उस स्थिति का वर्णन कर रहे हैं। रावणकृत अग्नि पराजय का वर्णन। तिरस्कृतस्तस्य जनाभिभाविना मुहुर्महिम्ना महसां महीयसां बभार बाष्पैर्द्विगुणीकृतं तनुस्तनूनपाद्धूमवितानमाधिजैः। मतलब भाई देखो, तिरस्कृतः माने तिरस्कृत कर दिया गया, तिरस्कृत कर दिया गया।
कर दिया गया।
तस्य, तस्य माने रावणस्य, रावण की, महिमना माने महिमा के द्वारा, और कैसी महिमा है? जनाभिभाविना, जनाभिभाविना का मतलब है जनों को अभिभूत करने वाली, तिरस्कृत कर देने वाली, सभी लोगों को जो अभिभाविना मतलब कि दबा देने वाली, अभिभूत कर देने वाली जो महिमना यानी महिमा के द्वारा, और वो किसकी महिमा है? तो महीयसाम महासाम।
हम्म।
महीयसाम का मतलब क्या है भाई साहब? अत्यंत श्रेष्ठ, और महासाम का अर्थ है तेज। उस तेज की महिमना माने महिमा से मुहु माने बारंबार तिरस्कृत कर दिया गया। कौन? तनूनपात। तनूनपात का मतलब होता है अग्नि। तनुम न पातयति तनूनपात, जो शरीर को गिरने न दे।
हम्म।
बात समझ में आई कि नहीं?
हम्म।
शरीर को जो जाठर रूप से अग्नि ही तो धारण करता है, अगर जठराग्नि नष्ट हो जाए तो शरीर पतन हो जाएगा। इसलिए तनु न पात, जो तनु को न पतन होने दे, उस यानी कि अग्नि।
वो
और वो अग्नि कैसा था? पतनु, तनु यानी पतला अग्नि हो गया भाई साहब, उसके सामने दुर्बल हो गया। उसकी महासाम यानी तेज, महीयसाम माने अत्यंत श्रेष्ठ तेज के सामने, तेज की महिमा से मुहु माने बारंबार, तनुपात माने अग्नि, तनु माने दुबला पतला अग्नि, धूम बितानम, धूम के बितान को, धूम के मंडल को, बात समझ में है कि नहीं?
हम्म।
और कैसा धूम का मंडल? चूंकि जब तनुपात क्या हो गया, रावण की महिमा के सामने दुबला पतला हो गया और दुखी हो गया, तो आधि जयी ही, आधि कहते हैं मानस व्याधि को, दुख को, अब आधि जयी ही, जा का मतलब उत्पन्न होने वाला, माने उसकी मानसिक व्याधि से, उसके मानसिक कष्ट से उत्पन्न जो वाष्प है माने अश्रु हैं, उन अश्रुओं से द्विगुणीकृतम, दुगुना कर दिया गया हो धूम वितान। बात समझ में है कि नहीं भाई?
हम्म।
जब आग को आंसू आंसू निकलेंगे उसके, तो आंसू निकलेंगे तो क्या होगा? पानी मिलेगा माने अग्नि में, तो अग्नि में जब पानी होगा तो धुआं निकलेगा कि नहीं? तो इतना धुआं निकला कि जितना अग्नि दुबला पतला अग्नि है उसके दोगुना धुआं हो गया।
नहीं निकलेगा।
धूम का जो वितान था, बात समझ में है कि नहीं?
आद्रिंद संयोग हो गया,
धूम का जो उसके भाई अग्नि के ऊपर धूम का वो वितान रहता है, वितान का मतलब ढकने वाला आवरण रहता है, तो धूम का जो आवरण था भाई साहब वो दुगुणीकृत हो गया, माने दुगुना हो गया, जितना अग्नि नहीं उससे दुगुना धुआं, समझ रहे हैं कि नहीं?
आवरण रहता है,
तो दुगुणीकृत माने दुगुना, ऐसे धूम के आवरण को बभार माने धारण किया। किसने? तनु, तनु माने दुबले पतले, तनुपात माने अग्नि ने।
अग्नि ने धारण किया।
बात समझ में है कि नहीं?
हाँ जी भैया।
और वह तनुपात तिरस्कृत माने तिरस्कृत कर दिया गया, किसकी? तस्य माने रावण की, महिमना माने महिमा से, मुँह माने बारंबार, महीयसाम महासाम का मतलब है श्रेष्ठ तेज के की महिमा के, हाँ, और वो महिमा कैसी है?
द्वारा की महिमा के कारण।
जनाभिभाविना माने लोगों को तिरस्कृत करने वाली है, संपूर्ण लोक को तिरस्कृत करने वाली महिमा के द्वारा।
हाँ जी भैया।
बात समझ में आई कि नहीं?
हाँ जी भैया।
तो तस्य रावणस्य, तस्य का अर्थ रावणस्य, जनाभिभाविना माने लोगों को तिरस्कृत करने वाले, महीयसाम महासा माने अत्यंत श्रेष्ठ तेज के महात्म्य से, महिमना माने महात्म्य से, मुंह माने बार बार तिरस्कृत, तनु हम्म तनु तनुनुपात यानी अत्यंत दुर्बल अग्नि ने, आधिजय ही माने की मानसिक व्याधि के द्वारा, दुख के द्वारा उत्पन्न वाष्प यानी कि अश्रुओं से, द्विगुणीकृतम माने दुगुने, धूम वितानम धूम मंडल को, धूम के आवरण को बभार यानी धारण किया।
हम्म रावणस्य जन। हम्म। मासाम मतलब तेजसाम नेत्र जलैः।
बात समझ में आई कि नहीं?
हाँ।
यानी कि उसके रावण की तेज की सन्निधि में अग्नि निस्तेज हो गया, अग्नि का तेज समाप्त हो गया और अग्नि भी धूमायमान हो गया, सर्वत्र धूम ही धूम व्याप्त हो गया।
हम्म।
बात समझ में आई कि नहीं? अब बताओ, धूम का द्विगुण तो नहीं हो सकता, धूम दुगुना हो गया ऐसा कहना तो संबंध संभव नहीं है।
हम्म।
इस असंबंध में भी और कवि क्या कर रहा है, संबंध धूम का दुगुना, इस प्रकार का संबंध बना दे रहा है।
सम
इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा भाई साहब? अति अतिशयोक्ति अलंकार। कौन सा अलंकार हो जाएगा यहाँ पर?
अतिशयोक्ति अलंकार।
अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। ये अलंकार आपको याद रखना है, ठीक है।
हम्म।
इसके साथ ही हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे अन्य श्लोकों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।